Hello everyone, welcome to paramedical concept. आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे आ, जो ऑल इंडिया जो GPAT एग्ज़ाम होने वाला है 2023 में, जिसका अभी लगभग चार महीने या तीन महीने बाकी है एग्ज़ाम होने को। तो इसके लिए GPAT का अगर क्विक प्रिपरेशन करना है, इसके लिए कौन सा बुक बेस्ट होगा। सो, आज हम लोग GDC का जो बुक आया है Gpat at your finger tips, इसका इस बुक का हम लोग एक रिव्यू करेंगे। ये बुक कैसा है, ये बुक खरीदना चाहिए कि नहीं चाहिए, आ, ये बुक में आपको कितना कितना कंटेंट मिलेगा और ये बुक आ, बुक में आ, कैसे कैसे चार्ट या टेबल वगैरह है कि नहीं, और आ, इसमें जो सिनॉप्सिस वगैरह ठीक ठाक से है कि नहीं। सो, आज के वीडियो में हम लोग ये डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप लोग कंटेंट में देख पा रहे होंगे या इंडेक्स में देख पा रहे होंगे, इसमें टोटल इस बुक का पेज है 613, जिसमें मेजर सब्जेक्ट और माइनर सब्जेक्ट में इस बुक को डिवाइड किया गया है। जिधर में फार्मास्यूटिक्स का तो, टोटल 182 पेजेस है, जिसमें physical pharmacy, pharmaceutical technology, biopharmaceutics, pharmaceutical engineering, cosmetic technology, dispensing pharmacy and pharmaceutical jurisprudence. So pharmaceutics का जो मेजर पोर्शन रहता है, जिसमें से लगभग जी GPAT में हर किसी बार 35 से 40 क्वेश्चन रहता है। इसके लिए ये फार्मास्यूटिक्स का कंटेंट ने ये लोग एक वन एटी टू पेजेस में निपटा दिया है। नेक्स्ट फार्माकोलॉजी, फार्माकोलॉजी फार्माकोलॉजी और फार्माकोलॉजी के रिलेटेड जो जो क्वेश्चन रहता है, इसके लिए इन लोग ने क्या किया है, फार्माकोलॉजी, ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी एंड पैथोलॉजी का जो पार्ट है, इसमें ये लोग डिवाइड किए हैं, जि, जिसमें और नेक्स्ट फार्माकोग्नोसी, फार्माकोग्नोसी को इन लोगों ने थ्री हंड्रेड एंड इलेवन से three hundred and seventy two page में कवर कर दिया है। और बाकी जो और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री जिसका एक मेजर पोर्शन आता है 25 से 30 क्वेश्चन तो लगभग हर साल रहता है। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री को इन लोगों ने as per GPAT syllabus wise five part में डिवाइड किया है, जिधर में है organic chemistry, physical chemistry, inorganic chemistry, medical chemistry and pharmaceutical analysis. Last but not the least, जो माइनर सब्जेक्ट है जिसमें से पाँच या दस का क्वेश्चन हर साल बन जाते हैं, इधर से इन लोग ने क्या किया है, बायोटेक्नोलॉजी का, का पार्ट रखा है, बायोकेमिस्ट्री का पार्ट रखा है, फार्मास्यूटिकल माइक्रोबायोलॉजी का पार्ट रखा है, अलग से स्यूटिक्स में नहीं रखा, अलग से माइक्रोबायोलॉजी का अलग से पार्ट रखा है और हॉस्पिटल से फार्मेसी का भी पार्ट रखा है। नेक्स्ट हम लोग इस बुक का डिटेल कंटेंट को रिव्यू करेंगे। फार्मास्यूटिक्स जो है, फार्मास्यूटिक्स का जो आ, मैंने पहले ही बताया है, फार्मास्यूटिक्स इन लोगों ने physical pharmacy, pharmaceutical technology, biopharmaceutics, pharmaceutical engineering, cosmetic technology, dispensing pharmacy and pharmaceutical jurisprudence में इन लोगों ने डिवाइड किया है।
सो, पहले तो आ जाता है फिजिकल फार्मेसी। फिजिकल फार्मेसी आप लोग जैसे देख पा रहे होंगे ये पूरा बुक कलर कलर बुक है, जिधर में चार्ट या टेबल तो लगभग सभी चार्ट या इम्पोर्टेंट जो चार्ट होता है टेबल तो लास्ट मिनट का रिवीजन के लिए लगता है, ये सभी है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे फर्स्ट पेज में true density, granular density, bulk density पूरा कलर फॉर्म कलर फॉर्मेट में और एंगल ऑफ रिपोज अच्छी तरीके से आ, ये लोग इन लोगों ने मेंशन किया है। आ, पूरा फार्मूला देखे, जो जो इम्पोर्टेंट पार्ट है जो ऑफन हम लोग भूल जाते हैं, इन लोगों ने ये आ, ये कलर कलर कोटिंग से हाईलाइटेड किया है। नेक्स्ट इन लोगों ने जो आ, जो रियोलॉजी का जो पोर्शन है, रियोलॉजी का पोर्शन को इन लोगों ने चार्ट से निपटा दिया है, जैसे कि स्टूडेंट को इजी रहे रिवाइज करने के लिए। नेक्स्ट फार्मास्यूटिकल टेक्नोलॉजी का जो पोर्शन आता है इमल्सन सस्पेंशन, इमल्सन सस्पेंशन भी इन लोगों ने अच्छी तरीके से कंटेंट को मेंशन किया है। जो जो कंटेंट इंपॉर्टेंट है वो खाली वही कंटेंट दिया है, बाकी जो वेस्टेज कंटेंट है जो हम लोग को एग्जाम में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पे इंपॉर्टेंट नहीं हुआ है, इन लोग इन लोगों ने इन सभी को छाट दिया है। जिसमें से आप देख पा रहे होंगे फ्लॉकुलेटेड और इन डिफ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन, जो लगभग हर साल इस इधर से क्वेश्चन आता है फ्लॉकुलेटेड, ये भी एक चार्ट फॉर्म में या टेबल फॉर्म में दिया है, जैसे स्टूडेंट को ईजी हो रिवाइज करने के लिए। नेक्स्ट फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग का जो कंटेंट है, flow of fluid, micro evaporation, distillation, सभी लगभग सभी कंटेंट को इन लोगों ने समराइज तरीके से आ, पे, पेश किया है हम स्टूडेंट के साथ, जैसे कि स्टूडेंट का इजी हो रिवाइज करने के लिए। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे इवापोरेशन को जो इक्विपमेंट होता है, इवापोरेशन पूरा चैप्टर को इन लोगों ने चा, चार्ट में ही समराइज कर, कर दिया है। आ, जो कॉस्मेटिक का पोर्शन है, कॉस्मेटिक का जो पोर्शन होता है, कॉस्मेटिक पोर्शन का भी ये लोग चार्ट या टेबल फॉर्म में से आ, निपटा दिया है, जिससे कि इसका पेज भी कम हो गया है, बट कंटेंट तो बहुत अच्छी तरीके से इन लोगों ने दिया है। नेक्स्ट फार्माकोग्नोसी, कोग्नोसी का पोर्शन भी अच्छी तरीके से दिया है। नेक्स्ट है फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस। जूरिस्प्रूडेंस में पहले चैप्टर जो आता है फार्मास्यूटिकल लेजिस्लेशन इन इंडिया, जिसमें Bhore committee, Bhatia committee, Mudaliar committee, Hathi committee, इससे क्वेश्चन आ जाता है, ये हाईलाइट किया है इन लोगों ने। इसके बाद जो जो इम्पोर्टेंट डिफरेंट ईयर है इन लोगों ने टेबल से समराइज कर दिया है। Next form number, form number से लगभग हर साल एक दो क्वेश्चन बन ही जाता है। फॉर्म नंबर को इन लोगों ने टेबल फॉर्म में समराइज कर दिया है। कलर होने के लिए ये हम लोग को आसानी रहेगा ये पढ़ने के लिए। लगभग हर हर चैप्टर में इन लोगों ने बेसिक इंट्रोडक्शन दिया है, शॉर्ट सिनॉप्सिस दिया है और चार्ट एंड टेबल फॉर्म में हर चैप्टर को इन लोगों ने समराइज कर दिया है, समराइज कर दिया है। नेक्स्ट फार्माकोलॉजी का पोर्शन, फार्माकोलॉजिकल पोर्शन में फर्स्ट तो इन लोगों ने जनरल फार्माकोलॉजी को मेंशन किया है, ऑर्फेन ड्रग क्या होता है, जो डिफरेंट फार्माकोलॉजी का जो साइंटिस्ट का नेम है, एक दो क्वेश्चन बन जाता है, इन लोगों ने ये समराइज कर दिया है जैसे स्टूडेंट को आसानी हो। नेक्स्ट जो रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन को इन लोगों ने चार्ट या टेबल फॉर्म से समराइज कर दिया है। एडवर्स ड्रग रिएक्शन फार्माकोलॉजी का पोर्शन सभी फॉलो करते हुए फार्माकोलॉजी का पोर्शन भी इन लोगों ने चार्ट और टेबल से निपटा दिया है। ड्रग क्लासिफिकेशन भी अच्छी तरीके से दे दिया है। जो पॉपुलर पॉपुलर जो फार्माकोलॉजी का क्वेश्चन आ जाता है मायस्थेनिया ग्रेविस, उसको पिक्चर देकर इन लोगों ने सम, स्टूडेंट को इजी तरीके से समझाने की कोशिश कर दिया है। नेक्स्ट कोलिनर्जिक सिस्टम जो चैप्टर है ये भी अच्छी तरीके से डिस्कस किया है। बाकी जो एडवर्स ड्रग रिएक्शन है, एडवर्स ड्रग रिएक्शन को भी इन लोगों ने समराइज कर दिया है chart and table form. Next आ जाता है human anatomy physiology, basic chapter cell physiology से ये ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी शुरू हो रहा है। ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी का जो पार्ट है cell structure, cell, cell organelles, first में सेल, सेल का एक पिक्चर देके बहुत ही शानदार तरीके से ये लोग ने समराइज कर दिया है। सेल का आ, आ, किसने डिस्कवर किया, सेल का स्ट्रक्चर क्या होता है, ऑर्गेनेली कैसे होता है, ब्लड, ब्लड को भी आ, इन लोगों ने आ, जो ब्लड होता है डिफरेंट प्लाज्मा रहता है और एलिमेंट जो एरिथ्रोसाइट, प्लेटलेट्स, इन लोगों में चार्ट फॉर्म में दिया है। अब एबीओ ब्लड ग्रुपिंग को ब्लड में प्लाज्मा की तरह रहता है, ये भी इन लोगों ने आ, अच्छी तरीके से समझा दिया है सिनॉप्सिस के, सिनॉप्सिस के जैसा, जैसे कि हम लोग को आसानी हो जाए कि ईजी वे से हम लोग ये रिवाइज कर पाए। पैथोफिजियोलॉजी का जो चैप्टर है, पैथोफिजियोलॉजी जिसमें सेल इंजरी एडाप्टेशन आता है, जो GPAT एग्जाम में इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, जो जो बेसिक टर्म रहता है एन्यूरिज्म, एपनिया, इन लोगों ने ये इसको चार्ट, चार्ट में समराइज कर दिया है, चार्ट में समराइज कर दिया है, इसलिए जैसे स्टूडेंट को आसानी हो, हो जाए। इधर में जो बेसिक बेसिक जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म है, इन लोगों ने ये कल, जैसे कि बुक कलर है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म को हाईलाइट कर दिया तो स्टूडेंट एक बार रिवाइज करके ना भूले। नेक्स्ट हम आ जाए फार्माकोग्नोसी का पोर्शन में। फार्माकोग्नोसी पोर्शन में पहले तो ऑर्गेनाइज ड्रग, अनऑर्गेनाइज ड्रग कैसे होता है, ऑर्गेनाइज ड्रग अनऑर्गेनाइज ड्रग का डिफरेंस क्या होता है, इन लोगों ने ये चार्ट फॉर्म में समराइज कर दिया है। आ, जो नेक्स्ट आ, आ जाता है आयुर्वेदी का, आयुर्वेदा का पोर्शन, रासा क्या होता है, आ, गुना क्या होता है, वीरिया क्या होता है, प्रभावा क्या होता है, ये भी इन लोगों ने आ, इसका मीनिंग समराइज करके दे, दे दिया है।
नेक्स्ट जो बायोजेनेटिक पाथ पाथवे कैसे होता है, glycolysis pathway, Krebs cycle pathway. So जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हर हर इस इन लोगों ने क्या किया है, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उन लोगों ने उसका पहले तो इंट्रोडक्शन पता है, उसको लास्ट में इसको पूरा समराइज तरीके से बता दिया है। में बेसिकली एल्कलॉइड क्या होता है, एल्कलॉइड का टर्म क्या होता है, ट्रू एल्कलॉइड क्या होता है, प्रोटो एल्कलॉइड क्या होता है, स्यूडो एल्कलॉइड क्या होता है, इन लोगों ने बहुत अच्छ-, अच्छी तरीके से बता दिया है। नेक्स्ट जो ड्रग है, कौन सा कौन सा ड्रग, जैसे कि एल्कलॉइड, प्यूरिन एल्कलॉइड में कि-, कितना ड्रग है, क्या क्या ड्रग आता है, इसका बायोलॉजिकल सोर्स क्या है, स-, पूरा ही चार्ट और टेबल तरीके, टेबल फॉर्म में बता दिया। इसलिए इस बुक का पेज नंबर तो कम है, लगभग 613 पेज है, बट इसका कंटेंट तो बहुत ही शानदार कंटेंट है। Next pharmaceutical chemistry, pharmaceutical chemistry जो पार्ट है, जो जो बेसिक रिएक्शन होता है, आ, इन लोगों ने पहले तो वो रिएक्शन समझाई है। जो एरोमेटिक कंपाउंड होता है, aromatic, anti aromatic, non aromatic, इसमें से एक क्वेश्चन दो, एक, एक दो क्वेश्चन तो आ जाता है, कौन सा एरोमेटिक कंपाउंड होता है, चार ऑप्शन होता है GPAT में, आ, एक कंपाउंड देता है उसमें बता देता है इसमें कौन सा एरोमेटिक एंटी एरोमेटिक। अगर ये आप, आप, आप लोग पढ़ लेंगे तो मुझे लग रहा है, आ, ये आप लोग ईजी तरीके से स-, आ, आप लोग सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट है state of matter. State of matter का जो पार्ट है जिसमें से हम लोग ने पढ़ा हुआ है गे लुसाक लॉ, एवोगाड्रोस लॉ, सभी लॉ को आ, एक एक चार्ट में समराइज कर दे। इससे आसानी क्या होगी, हम लोग को बार-बार एक एक बुक नहीं पढ़ना पड़ेगा, एक फॉर्म में ही अगर आ, ये कंटेंट मिल जाएगा तो बार-बार एक ही बुक, अलग-अलग बुक नहीं पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट जो मेडिसिनल केमिस्ट्री का टर्म है, आ, आ, जो जो बेसिक स्ट्रक्चर, जिसका स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट होता है, जिसका, जिसका नेमिंग इंपॉर्टेंट होता है, ये भी आ, आ, बहुत ही अच्छी तरीके से मेंशन किया हुआ है। इस बुक का एक ही एडवांटेज क्या है, सभी जो कंटेंट है वो, वो हम लोग को कलर, कलर में मिल रहा है। कलर में क्या होता है, अगर कोई, कोई बुक मान के चलिए एक बुक ब्लैक एंड वाइट है, उससे प-, पढ़ने को आ, मोटा बुक हो रहा है ना, सिक्स, सिक्स थर्टीन पेज, तो क्या होता है पढ़ने को अच्छा नहीं लगता, बट कलर से स्टूडेंट्स को भी पढ़ने से अच्छा लगता है। जो या कंटेंट है, जो कलर कोडिंग होता है, उससे पढ़ने से आसान। नेक्स्ट डायूरेटिक। डायूरेटिक का पोर्शन में इन लोगों ने क्या है, क्या किया है, डायूरेटिक का पहले तो डायूरेटिक का जो केमिकल क्लासिफिकेशन है, केमिकल क्लासिफिकेशन समझा दिया है। उसके बाद डायूरेटिक में जो जो डायूरेटिक का केमिकल क्लासिफिकेशन का उसका केमिकल और आईयूपैक नेम क्या होता है, इसमें, इसमें भी इन लोगों ने चार्ट में दे दिया है, तो यही याद रखना पड़ेगा। उसमें स्टार्टिंग मटेरियल क्या होता है, रिएक्टेंट क्या होता है, तो आ, हम लोग को क्या होगा, जो, जो भी पड़ेगा तो उन लोग को आ, एक ही फॉर्म है, तो नोट आ, अलग से ये, ये पढ़ने के बाद नोट नहीं बनाना पड़ेगा।
नेक्स्ट एब्जॉर्प्शन पार्टीशन, जो ये पोर्शन, ये पोर्शन जो है एनालिटिकल केमिस्ट्री का जो पोर्शन होता है, analysis, absorption, partition, ion exchange, molecular exclusion, ये भी अच्छी तरीके से समझा दिया है। गैस क्रोमाटोग्राफी, गैस क्रोमाटोग्राफी का भी आ, कैसे कैसे gradient elution technique, gas solid chromatography, ये भी अलग तरीके से आ, अच्छी तरीके से चार्ट टेबल फॉर्म में समझा दिया है। इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी, इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी ये इंपॉर्टेंट चैप्टर रहता है GPAT के लिए। इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी को इन लोगों ने क्या किया है, इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी का जो जो रीजन है, किस रीजन में, ये भी इन लोगों ने चार्ट टेबल फॉर्म में दिया है। स्ट्रेचिंग बाइंडिंग क्या होता है। नेक्स्ट जो plant tissue culture, plant tissue culture में एक्सप्लेन क्या होता है, टोटीपोटेंसी क्या होता है, ये भी समराइज कर दिया है। तो माइक्रो नेक्स्ट है माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी में डिस्कवरी जो है, कैसा कैसा डिस्कवरी होता है, बैक्टीरिया क्या होता है, स्ट्रेप्टोकॉकी, सभी जो बैक्टीरिया का क्लासिफिकेशन होता है, स्ट्रेप्टोकॉकी मतलब कॉकस, बैसिलस, इन लोगों ने बैसिलस कॉक्का को क्या किया है, चार्ट टेबल फॉर्म से बता दिया है। एक इसमें एक एडवांटेज क्या होगा, ये कलर कोटिंग है, coloured book है, सो पढ़ने से आसानी होगी थोड़ा। Next hospital pharmacy, hospital pharmacy, hospital pharmacy में pharmacy therapeutics committee, next storage condition, ये भी इन लोगों ने ये बुक के बुक से मेंशन किया है। सो, अगर हम लोग पूरा समराइज़ कर दे, आप अगर ये बुक खरीद ले तो GPAT के लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि इसका प्राइस भी कम है और ऊपर से ये आ, कलर बुक मिल मिल जा रहा है। मतलब जैसे कि इसका ऑफिशियल GDC का ऑफिशियल GDC क्लास ऐप में दिख रहा है, इसका प्राइस है सिक्स नाइन्टी नाइन लगभग, सिक्स नाइन्टी नाइन्टी नाइन अभी ऑफर चल रहा है दो ती, तीन दिन। बट अगर आप लोग ये बुक खरीदेंगे तो आ, ये मैं बोल सकता हूँ as a GPAT qualified student ये बुक आप सभी के लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि इधर में सभी जो कंटेंट है हम लोग को अलग से अलग-अलग बुक नहीं पढ़े, पढ़ना पड़ेगा। ये बुक अगर आप लोग तीन या चार बार रिवाइज कर, कर लेंगे तो आ, आप लोग को GPAT में जो क्वेश्चन आता है क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी होगी। इसके बाद आप लोग टेस्ट सीरीज तो लगा ही लेंगे। So that's all about the the book. So that's all about Gpat at your finger tips book book publish by GDC publication. So आज के वीडियो में हम लोग हम लोगों ने जान लिया GDC publication जो बुक आ रहा है, uh, इसका कंटेंट कैसा रहेगा, ये GPAT के लिए ये इसका क्या आसान रहेगा या GPAT के लिए ये अच्छा लग अच्छा रहेगा या नहीं अच्छा रहेगा, इसमें कंटेंट क्या क्या है, आ, कौन सा कौन सा सब्जेक्ट के आ, में कंटेंट मिल मिल जा रहा है, आ, इसमें बेसिकली इसमें चार्ट या टेबल फॉर्म में दिया हुआ है या पूरा आ, पूरा लिखा पैराग्राफ फॉर्म में लिखा है। इधर में बाकी जो Content हो कै, कैसे समराइज इन लोगों ने किया है। सो, मैं सजेस्ट करूंगा जो जो GPAT एस्पिरेंट है 2023 के लिए या 2024 के लिए जो जो GPAT एस्पिरेंट है ये बुक खरीद सकते हैं, अच्छा होगा। और ऊपर से है एक चीज़ है, इसका प्राइस भी उतना ज़्यादा नहीं है, तो हम लोग इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। So that's all about the book of GDC Gpat at your finger tips. Thank you for watching this video.